Everyone, अस्सलाम वालेकुम and welcome back to my channel cooking and beauty with Shabs. आज की रेसिपी में हम देखेंगे ये डिलीशियस ही चने की दाल की रेसिपी। देखिए मैंने बनाई और कितनी ज़बरदस्त लग रही है, है ना, एकदम डिलीशियस लग रही है ना। तो आप भी ज़रूर से ट्राई कीजिए। चने की दाल की मैंने बनाई है, मूंग की दाल की और सूजी का भी मैं हलवा बनाऊंगी सेम इसी प्रोसेस में। सेम यही प्रोसेस रहता है। आप चने की दाल के साथ साथ मूंग की दाल का भी इसी प्रोसेस से और सूजी का भी इसी प्रोसेस से बना सकते हैं। तो I hope आपको ये वीडियो पसंद आए। आप ज़रूर से देखिए, स्टेप बाय स्टेप फॉलो कीजिए, सेम इसी तरह से ये हलवा बनेगा, ठीक है, अगर आप स्टेप बाय स्टेप फॉलो करते हैं तो। एंड Shab-e-barat की आपको और आपकी पूरी फैमिली को मुबारकबाद मेरी तरफ से। दिल खोल के दुआ मांगिए, जी भर के तिलावत कीजिए। ये तिलावत का जो रात है वो आ रही है कल की रात। अल्लाह ताला सभी की दुआएं कबूल करे। और वीडियो पसंद आने पे मेक श्योर मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। स्टार्टेड गाइस, देखिए चलिए स्टार्ट करते हैं बनाना। देखिए कितना डिलीशियस लग रहा है, लग रहा है ना एकदम यमी बाज़ार जैसा। आइए स्टार्ट करते हैं, मैं स्टेप बाय स्टेप आपको बताती जाती हूँ। स्टेप वन में हमने चने की दाल दो घंटे पहले भिगो दी थी और ये मैं बॉईल करने रख रही हूँ। सबसे पहले हम चने की दाल को बॉईल कर लेंगे और मैंने ये दो सौ ग्राम के करीब चने की दाल लेके भिगोई थी और इसमें मैंने आधा कप पानी डाला है। आप अगर चाहें तो आप मिल्क भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन मिल्क से जल्दी हलवा ख़राब होने का डर रहता है, इसलिए आप हो सके तो पानी में ही बनाएं। ये मैंने कुछ ड्राई फ्रूट्स लिए हैं, काजू और बादाम, और ये मैंने गरी का बुरादा लिया है और गरी का पाउडर, और ये मैंने कुछ इलायची ली है जिसका मैं पाउडर बना लूँगी। तो हमें ये इंग्रेडिएंट्स की ज़रूरत होगी, मतलब ये ड्राई फ्रूट्स की ज़रूरत होगी। और हमारी जो दाल है वो बॉईल हो चुकी है। देखिए हमारी जो दाल है वो पानी सब सोख लिया है और ये अच्छी तरह से बॉईल हो चुकी है। बस इसी तरह से हमें बॉईल करना था। अब हमारा जो सेकंड स्टेप है, पहले हम दाल को अच्छी तरह से पीस लेंगे। ये देखिए मैंने ड्राई फ्रूट्स लिए हैं, घी लिया है और शुगर लिया है। जैसे कि दो सौ ग्राम अगर मैं ये ले रही हूँ दाल तो मुझे डेढ़ सौ ग्राम करीब शुगर चाहिए होगी या सौ ग्राम। आप अपने हिसाब से, आप जितना मीठा खाना पसंद करते हो उस हिसाब से आप ले सकते हो। ये देखिए मैंने ये पीस ली है दाल और मैंने पैन में थोड़ा सा घी, मतलब टू टेबल स्पून जितना घी ऐड किया था। उसके बाद ये मैं चने की दाल इसमें ऐड कर रही हूँ। चने की दाल का कलर चेंज होने तक और जब तक ये पूरी तरह से भुन नहीं जाती तब तक हम इसे फ्राई करेंगे। ये स्टेप थ्री है। तो स्टेप थ्री में हमें चने की दाल को एकदम अच्छे से फ्राई करना। ये देखिए हमारी चने की दाल अच्छी तरह से मैंने भून ली है। सेम यही है, यही कंसिस्टेंसी मुझे चाहिए थी, यानी कि कलर जो है वो एकदम चेंज हो चुका है, एकदम मतलब येलो से एकदम डार्क ब्राउन हो चुकी है और इसका जो कलर है वो चेंज हो गया और ये भुन गई है। अगर आप वो करेंगे तब आपको पता चलेगा क्योंकि स्मेल बहुत अच्छी आती है। स्टेप फोर में मैं ड्राई फ्रूट्स थोड़ा सा मैंने एक स्पून घी लिया है, उसमें मैं ड्राई फ्रूट्स जो है वो अपने रोस्ट कर लूँगी।
तो ड्राई फ्रूट फ्राई करूँगी, वो निकाल लूँगी। उसके बाद इसी पैन में मैं चाशनी बनाने रखूँगी। देखिए मैंने ड्राई फ्रूट्स लिए, उसमें मैंने गरी का बुरादा लिया और ये मैं अच्छे से फ्राई कर रही हूँ। बस फ्राई करने के बाद मैं इसे निकाल लूँगी। अब इसी तरह से बनाइए, आपको डेफिनेटली पसंद आएगा। इसी मेथड से आप और भी हलवे बना सकते हैं, जैसे कि मूंग की दाल का हो गया और सूजी का हो गया, इसी तरह से आप बना सकते हैं। तो ये ड्राई फ्रूट्स फ्राई फ्राई हो चुके हैं। स्टेप फाइव में हम देखेंगे, उसी पैन में मैंने आ, मतलब घी डाल दिया था टू थ्री टू से थ्री टेबल स्पून, और उसमें मैंने ये शुगर ऐड की है और इसी में मैं पानी ऐड कर लूँगी। यानी कि अब मुझे लास्ट हमारा जो स्टेप है वो कर रही हूँ मैं, उसमें जो चाशनी है वो बनाऊँगी। देखिए मैंने मतलब हाफ कप जितना पानी इसमें ऐड कर दिया शुगर ऐड करने के बाद। और अब मैं इसे जब तक शुगर डिज़ोल्व नहीं हो जाता है, ख़त्म नहीं हो जाता है, तब तक मैं इसे चलाऊंगी। ये मैंने फूड कलर इसमें ऐड किया है, ये ऑप्शनल है, अगर आप ऐड करना चाहें तो आप ज़रूर से ऐड कीजिएगा, इससे कलर काफ़ी अच्छा आता है इन्हेंस होके। तो आप फूड कलर भी ऐड कर सकते हैं। तो ये मेरा मैंने जो इलायची दिखाई थी उसका इलायची पाउडर मैंने बना लिया था, तो मैंने इसमें इसी टाइम पे इलायची पाउडर ऐड किया है। आप भी अगर ज़रूर से ऐड करना चाहते तो ज़रूर से ऐड कीजिएगा। ये देखिए मैंने ड्राई फ्रूट्स जो मतलब फ्राई कर लिए थे वो मैंने इसमें ऐड कर दिए, तो ड्राई फ्रूट्स भी ऐड हो गए। अब मुझे इसे पकाना है, जब तक हमारी जो शुगर है वो डिज़ोल्व नहीं हो जाती तब तक मैं इसे पकाऊंगी। इसी तरह से आप पकने दीजिए। ये मैंने ट्रे ले ली है जिसमें घी लगा लिया था और मैंने इसमें आ, मतलब कोकोनट जो गरी था वो गरी का बुरादा वो लगा लिया और ड्राई फ्रूट्स भी लगा लिया। और ये देखिए हमारी जो चाशनी है वो बन गई है, मतलब काफ़ी हमारा जो पानी है वो ख़त्म हो गया है और हमारी शुगर ऑलरेडी डिज़ोल्व हो गई है। तो इसी स्टेज पे हम इसमें अपना जो चने की दाल है वो इसमें ऐड करेंगे। चने की दाल ऐड करने के बाद हम इसे कंटिन्यूसली चलाते रहेंगे हाई फ्लेम पे। आप इसे कंटिन्यूसली चलाइए जब तक हमारी जो चने की दाल है वो एक मतलब इकट्ठी नहीं हो जाती, एक साथ वो मिलके आती नहीं है, मतलब आती नहीं है तब तक। देखिए इस तरह से। तो हमारी जो चने की दाल है वो मैं इसमें बना रही थी और मैंने हाफ टेबल स्पून हाफ मतलब वन टेबल स्पून इसमें घी ऐड कर दिया है इस तरह से, ताकि हमारा जो मतलब चने की दाल का हलवा है वो काफ़ी अच्छा और स्मेल अच्छी आए और काफ़ी अच्छा डिलीशियस बने। तो ये देखिए एकत्रित हो रहा है, मतलब इकट्ठा हो रहा है हमारा जो चने की दाल का हलवा है। बस इसी स्टेज पे हमें अपने ट्रे में या फिर थाली में या किसी में भी आप निकालना चाहते हैं निकाल लीजिए। इस तरह से आप कर दीजिए इसे, और स्पून से या फिर आप किसी से भी इस तरह से इसे सेट कर सकते हैं। इसके ऊपर मैंने गरी का बुरादा डाला है और कुछ ड्राई फ्रूट्स मैं इसमें ऐड करूँगी और बस दो या तीन मिनट बाद मैं इसे कट कर लूँगी। तो हल्का सा ठंडा हो जाए उसके बाद।
बस ये ड्राई फ्रूट्स मैंने इसमें डाल दिए हैं, ऑप्शनल है, अगर आप डालना चाहें तो ज़रूर से डालिएगा। इसके बाद मैं हल्के हाथों से प्रेस कर दूंगी ताकि ये ऐड हो जाए अच्छी तरह से इसमें। देखिए अभी मैं इसे कट कर दूंगी। आप अपने हिसाब से किसी भी तरह का शेप बना सकते हैं। मैं चौकोटा काट रही हूँ, आप बर्फ़ी शेप में अगर कट करना चाहें तो बर्फ़ी शेप में भी कट कर सकते हैं। इस तरह से काटिए, आपको डेफिनेटली पसंद आएगा। Shab-e-barat के महीने पे ये काफ़ी मतलब बनता है हलवा, और मैं हर साल ही इसे बनाती हूँ, चने की दाल का, मूंग की दाल का और सूजी का, और सबको डेफिनेटली पसंद आता है। तो आप ज़रूर से ट्राई कीजिए। ये देखिए हमारा जो हलवा है बनके रेडी हो चुका है। पंद्रह से बीस मिनट में ये अच्छी तरह से ठंडा होने के बाद सेट हो जाएगा। उसके बाद ये रेडी टू सर्व है। देखिए ये पंद्रह बीस मिनट बाद मैं निकाल के दिखा रही हूँ। ये देखिए कितनी अच्छी तरह से ये जम चुका है, अच्छी तरह से ये निकल भी रहा है। अब भी इसी तरह से स्टेप जो मैं मैंने बताया वो फॉलो करके बनाते जाएंगे तो डेफिनेटली यही स्टाइल में और इसी तरह का बनेगा। वीडियो पसंद आने पे मेक श्योर मेरे चैनल को लाइक कीजिए, चैनल को शेयर और सब्सक्राइब भी ज़रूर से कीजिए। Bye bye guys, have a nice day.